राजानी रायपूर के साइंस कॉलेज मैदान में चार दिवसी नौर्थिस्ट फिस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है शनिवार से शुरू हूए इस आयोजन के पहले दिन आठ राज्य के कलाकारों ने अपने अपने राज्यों के खुबसूरत नृत्य पेश किये कारिक्रम का आयोजन दक्षण मध्य सांस्कृति केंद्र नागपूर और संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग 36 गर द्वारा किया जा रहा है इसमें 36 गर सहित, मडिपूर, असम, नगालेंड, अरुनाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्के, महराष्ट, तेलांगाना, आंधर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ततक करना तक के लगभग 250 से ज्यादा कलाकार चार दिनों तक अपने राज्य की कला संस्कृति का प्रदेशन करेंगे दक्ष्ण मध्य शेत्र संस्कृति केंदर नाकपूर की उप संचालक गौरी मराठे ने बताया किस कारिक्रम के माध्यम से उत्तर भारत की राज्यों की कला संस्कृति को जानने और समझने का अवसर मिलेगा नौर्थिस्ट का जो कल्चर है नौर्थिस्ट का जो अलग पहरावा है अलग डांस पॉर्म है अलग कुजीन है यह सबका यहाँ च्छतिसगड में राइपूर के लोगों को वो इसका अनन ले सके और उसके साथ ही दौर्थिस्ट की लोगों को भी यहाँ च्छतिसगड की समस्कृति के बारे में खानपान के बारे में रहने के बारे में बाकी सारी चीजों के बारे में पता चल सके इससे नाशनल इंटिग्रेशन को बढ़ावा मिलता है इसी बड़े उद्दिश के साथ आज यहाँ पर ये फेस्टिवल का आयोजन किया है प्रदेश के संस्कृति मंत्री ताम रद्वय साहू ने कहा कि इस तरह के आयोजन से हमें एक दूसरे की संस्कृति से जुड़ने का अवसर मिलता है यह कारिकरम एक राज्य की संस्कृति का दूसरे राज्य की संस्कृति के साथ आदान प्रदान करने का बेहतर माध्यम है अलग-अलग सेंटर में ऐसा चलते रहता है जिसमें अलग-अलग प्रांतों के वेज भोसा, उनकी संस्कृति, उनकी कला, उनके भोजन सब को जानने पर रखने का उसर मिलता है यह बहुत अच्छा उसर है जो पूरे भारत वर्स को एकता और खंता के नारा देते हैं उसको साबित करता है आपसन भाईचारा और सब्भाव का वातरा बनाने की दिशा में मैं आजकों को बहुत-बहुत बधाई भी देता हूँ शनिवार को दी गई प्रसुती में सभी राज्यों की कलाकार रंग बिरंगे पोशाकों में एक साथ मंच बराए और नित्त से दर्शकों का मन मोह लिया कारक्रम स्थल पर विभिन राज्यों के क्राफ्ट तथा भोजन के स्टॉल भी लगाए गए हैं जहां पर आने वाले दर्शक उन राज्यों की खानपान से भी परिचित हो सकेंगे